Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास थर्ड की हिंदी की किताब वाणी से पाठ बारह अपना अपना काम। इस पाठ के अंदर हम लोग करने जा रहे हैं इसके प्रश्नोत्तर। इससे पहले मैंने आपको इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट करवाया था, जिसके अंदर मैंने आपको ये कहानी अपना अपना काम करवाया था। उम्मीद करता हूँ आपने वो वीडियो ज़रूर देख लिया होगा और साथ ही साथ जो इसके प्रश्न हैं यहाँ तक आप भी पहुँच गए होंगे। चलिए अब हम लोग शुरू करने जा रहे हैं इसके प्रश्न उत्तर। और सबसे पहले हेडिंग है आपकी किताब के अंदर बातचीत के लिए, यानी सबसे पहले हम लोग इस प्रश्नों को करने वाले हैं। तो सबसे पहले ये है आपके सामने प्रश्न संख्या एक। इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि आप क्या क्या काम करते हैं, यानी यहाँ आपके बारे में पूछा जा रहा है कि आप क्या क्या काम करते हैं। जो जो काम आप करते हैं उस काम के बारे में अपने उत्तर में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग प्रश्न संख्या एक लिख लीजिए और उसके बाद ये पूरा प्रश्न लिख लीजिए। जैसे आप इस प्रश्न को लिख लेंगे, इसके बाद जो भी काम आप करते हैं अपने उत्तर को आप लिख सकते हैं। जैसे आप लिख सकते हैं मैं पढ़ाई करता हूँ। अब बच्चे हो तो बच्चे क्या करते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो आप यहाँ पे अपने उत्तर में लिख सकते हो कि मैं पढ़ाई करता हूँ। इसके अलावा अगर आप दोस्तों के साथ खेलते हैं तो ये लिख सकते हैं कि मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आप इस तरीके से, जैसे मैंने दो काम आपको यहाँ बताए कि बच्चों का काम क्या होता है, पढ़ाई करना और खेलना, तो उसके आधार पे मैंने यहाँ पे दो वाक्य बनाए। इस तरीके से आप और भी वाक्य बना के लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये पहला प्रश्न जो है बच्चों वो पूरा हो गया। इसके बाद अब हम लोग देख लेते हैं दूसरा प्रश्न, यानी कि प्रश्न संख्या दो। और इस प्रश्न में आपको बोला जा रहा है कि आपको कौन कौन से काम बहुत अच्छे लगते हैं, यानी आप बहुत सारे काम करते होंगे, उनमें से जोन जोन से भी काम आपको अच्छे लगते हैं उन कामों के बारे में आपको यहाँ बताना है। यानी दिन भर आपको पढ़ाई करना, खेलना, खाना पीना, खेलना कूदना, जोन सा भी काम आपको सबसे अच्छा लगता है उस काम के बारे में अपने उत्तर में आप लिख सकते हैं। तो सबसे पहले आप इस पूरे प्रश्न को लिखेंगे और जैसे इस पूरे प्रश्न को लिख लेंगे इसके बाद उत्तर संख्या दो लिख करके आप अपना उत्तर लिख सकते हैं कि मुझे पढ़ाई करना पसंद है। जैसे आपको पढ़ाई करना पसंद है तो आप लिख सकते हैं कि मुझे पढ़ाई करना पसंद है। अगर आपको दोस्तों के साथ खेलना पसंद है तो आप लिख सकते हैं मुझे अपने दोस्तों के साथ खेलना पसंद है। ठीक है, कुछ बच्चे कहेंगे सर मुझे सोना पसंद है, तो आप लिख सकते हैं मुझे सोना पसंद है। कुछ बच्चों को जो भी काम करना पसंद आता है उसके अनुसार बच्चे अपने बारे में बता सकते हैं कि मुझे पतंग उड़ाना पसंद है, मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है। तो जिसको जोन सा भी काम पसंद आता है बच्चों उसके अनुसार आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप दूसरे प्रश्न का उत्तर पूरा कर सकते हैं। उसके बाद जैसे आप दूसरा प्रश्न पूरा कर लेंगे, आपके लिए है अब प्रश्न संख्या तीन, यानी कि ये नीचे वाला प्रश्न। इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है इस कहानी में आपको किसका काम अच्छा लगा और क्यों। देखिए, इस कहानी में हम लोगों ने मधुमक्खी के बारे में जाना, हमने जाना पक्षी के बारे में, पेड़ के बारे में। आपको जिसका भी काम सबसे अच्छा लगा उसके बारे में आप उत्तर लिख सकते हैं। कुछ बच्चे पेड़ के बारे में लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। किसी को पक्षी यानी कि चिड़िया का काम पसंद आए तो चिड़िया के बारे में लिख सकते हैं। अगर आपको लग रहा है नहीं सर हमें तो मधुमक्खी का काम सबसे अच्छा लगा, तो आप मधुमक्खी के बारे में लिख सकते हो। जिसका भी काम आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा उसके बारे में आप लिख सकते हो। जैसे अगर मुझसे पूछोगे तो मुझे पेड़ का काम सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, तो मैं अपना उत्तर कुछ इस प्रकार से आपको लिखवा रहा हूँ कि मुझे पेड़ का काम बहुत पसंद आया क्योंकि क्योंकि पेड़ परिश्रम करके फल उगाता है और हमें खाने को दे देता है। यानी कि जो पेड़ होते हैं बच्चों वो क्या करते हैं, खुद से अपने लिए फल उगाते हैं। ज़मीन से जो जड़ें होती हैं वो पानी खींचती हैं, पत्ते खाना बनाते हैं। यानी इतनी परिश्रम के बाद, इतनी मेहनत करने के बाद जो फल उगता है पेड़ पर, पेड़ कभी भी खुद नहीं खाता बल्कि हमें खाने को दे दे देता है। इसलिए मुझे पेड़ का काम सबसे अच्छा लगा। तो मैं अपने उत्तर में इस तरह से इसे जिस तरह लिख रहा हूँ आप लोग भी इसे देख करके लिख सकते हैं। ठीक है, तो तीसरे प्रश्न का उत्तर आप कुछ इस प्रकार लिख सकते हो। जैसे आप ये तीन प्रश्न पूरा करोगे बच्चों तो आपकी ये जो हेडिंग है किताब में बातचीत के लिए, ये आपका पूरा हो जाता है। ठीक है, इसके बाद अगली हेडिंग है आपकी किताब के अंदर, जैसे आप इन तीनों प्रश्नों को पूरा करोगे तो वह सोचिए और लिखिए, यानी इन प्रश्नों में थोड़ा सा आपको कुछ सोचना है और उसके बाद अपना उत्तर लिखना है। तो सबसे पहले आप ऐसा करिए, इस हेडिंग को आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए। उसके बाद जैसे ये पहला प्रश्न है, इस प्रश्न को लिखिए, प्रश्न संख्या एक, जिसमें प्रश्न पूछा जा रहा है कि सिमरन क्यों थक गई थी। यानी जैसे आपने कहानी पढ़ा था तो शुरुआत में आपने देखा था कि सिमरन जैसे पढ़ते पढ़ते थक गई थी और उदास लगने लग रही थी। तो जैसे यहाँ ये बोल रही सिमरन कि मैं थक गई, इतना सारा लिखने पढ़ने का काम, यानी कि सिमरन पढ़ाई कर करके थक गई थी। तो ये बात आप अपने अपने उत्तर में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, ये प्रश्न को पूरा लिख लेंगे। ठीक है, यानी प्रश्न संख्या एक को। उसके बाद आप इसका उत्तर कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं कि सिमरन लिखने और पढ़ने का काम करके थक गई थी, यानी स्कूल का जो काम था लिखने का काम और कुछ पढ़ने का जो काम था इसे करके वो थक गई थी। तो इसे आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं कि सिमरन लिखने और पढ़ने का काम करके थक गई थी। ठीक है, इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं बच्चों आगे दूसरे प्रश्न की तरफ, यानी इस वाले प्रश्न की ओर। इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि सिमरन मधुमक्खी क्यों बनना चाहती थी, यानी सिमरन जब मधुमक्खी से बातचीत कर रही थी तो उसके मन में ये विचार क्यों आया था कि वो मधुमक्खी होती तो अच्छी रहती, यानी उसका मन मधुमक्खी बनने का क्यों हुआ था, ये पूछा जा रहा है। तो पहले आप इस प्रश्न को भी लिख लेंगे और लिखने के बाद जो इनके बीच में बातचीत हो रही थी, जैसे अगर आपने कहानी को अच्छे से पढ़ा होगा, यानी पहला पार्ट अगर आपने अच्छे से देखा है फर्स्ट वीडियो, तो आपको पता लगेगा कि मधुमक्खी और सिमरन के बीच में जो बातचीत हो रही थी उसके आधार पे आप बता सकते हो कि इसका उत्तर। जैसे आप लोगों को याद होगा, मधुमक्खी जो है वो एक फूल से दूसरे फूल पे आसानी से चली जाती थी, तो सिमरन को ये बात बहुत पसंद आई थी, है ना। तो आप भी आप अपने उत्तर में लिख सकते हो कि मधुमक्खी एक फूल से दूसरे फूल पर उड़कर जा सकती है, इसलिए सिमरन मधुमक्खी बनना चाहती थी। यानी सिमरन का भी मन हो रहा था कि वह एक फूल से दूसरे फूल की ओर जा सके, है ना, मधुमक्खी की तरह। तो आप भी अपने उत्तर में लिख सकते हो कि मधुमक्खी एक फूल से दूसरे फूल पर उड़कर जा सकती है, इसलिए सिमरन मधुमक्खी बनना चाहती थी। ठीक है, तो इस तरह से आप दूसरे प्रश्न का उत्तर लिख करके इसे पूरा कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों तीसरे प्रश्न की ओर। ठीक है, जैसे आपने इस प्रश्न को पूरा कर लिया तो अब आप आगे प्रश्न संख्या तीन की ओर। देखिए, इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि पेड़ क्या क्या काम करते हैं। ठीक है, यानी कि पेड़ पौधे जो होते हैं उनके बारे में पूछा गया। आपको यहाँ पेड़ के बारे में बताना है, पेड़ जो होते हैं वो क्या क्या काम करते हैं। तो बहुत छोटा सा प्रश्न है, लेकिन इसके बारे में आप बहुत सारी बातें लिख सकते हो। एक वाक्य में, दो वाक्य में, तीन वाक्य में, जितना चाहो उतना आप लिख सकते हो अपना उत्तर। तो इस प्रश्न का उत्तर आप कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं। पेड़ जमीन से पानी खींचते हैं। पेड़ की जो जड़ होती है बच्चों, वो पेड़ को मदद करती है जमीन से पानी खींचने में। तो आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं कि पेड़ जमीन से पानी खींचते हैं। ठीक है, ये आप लिख सकते हो। इसके अलावा आप और आगे लिख सकते हो, खुद के लिए खाना बनाते हैं। पेड़ क्या करते हैं, जमीन से पानी खींचते हैं, खुद के लिए खाना बनाते हैं। पेड़ के जो पत्ते होते हैं वो क्या करते हैं, दिन भर पानी मिलने के बाद और धूप जो रोशनी होती है सूरज की, उसकी मदद से वो क्या करते हैं, खाना बनाते हैं। तो आप अपने उत्तर में लिख सकते हो कि पेड़ क्या करते हैं, खुद के लिए खाना बनाते हैं और हमें फल देते हैं। और पेड़ जब इनके फल उगते हैं वो किसे देते हैं, इंसानों को दे देते हैं। तो आप अपने उत्तर में लिख सकते हो, पेड़ ज़मीन से पानी खींचते हैं, खुद के लिए खाना बनाते हैं और हमें फल देते हैं, फूल भी देते हैं, वो भी लिख सकते हो आप। ठीक है, हमारी ज़रूरत की सारी चीज़ें हमें कौन देता है, पेड़ देता है। ठीक है, तो ये आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप तीसरे प्रश्न का उत्तर भी पूरा कर सकते हो। अब तीसरे प्रश्न के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं बच्चों प्रश्न संख्या चार की तरफ, यानी ये है आपके लिए प्रश्न संख्या चार। इस प्रश्न में आपको बोला जा रहा है कि सिमरन को चिड़िया का काम सरल क्यों लगा, यानी सिमरन जो है जब उसने चिड़िया का काम देखा जाना उसके बारे में, तो उसको सबसे आसान, सरल का मतलब क्या होता है आसान, ठीक है, उसको चिड़िया का काम सबसे आसान या सबसे सरल क्यों लगा था, इसके पीछे क्या कारण है बच्चों, वो कारण आपको यहाँ पे लिखना है। तो पहले तो आप इस पूरे प्रश्न को लिखेंगे और उसके बाद जो कारण है इसका उत्तर है वो आप इस प्रकार लिख सकते हैं कि चिड़िया दाना खाती है। चिड़िया के पास पढ़ाई करने के लिए तो होता नहीं है, बल्कि चिड़िया क्या करती है, दाना खाती, उड़ करके दाना चुगती है और खा लेती है। तो सिमरन को लगा कि भी चिड़िया का तो एक ही काम है, सिर्फ दाना खाना, और जो कि सिमरन के अनुसार सबसे आसान काम है, ठीक है। इसलिए आप जैसे प्रश्न में पूछा गया कि यहाँ पे कि चिड़िया का काम सरल क्यों लगा, तो आप बोल सकते हो कि चिड़िया दाना खाती है जो सिमरन के अनुसार सबसे आसान काम है, यानी सबसे सरल काम है, ठीक है। या आप अपने उत्तर में लिख सकते हो, सिर्फ खाना ही तो खाना है, कुछ करना थोड़ी है, इसलिए सिमरन को ये काम सबसे सरल यानी सबसे आसान लगने लगा, ठीक है। तो ये आप प्रश्न चार के उत्तर में लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार की के बाद प्रश्न संख्या पाँच की ओर, ठीक है। इस वाले प्रश्न में तो इस प्रश्न को भी आप लिख लेंगे और लिखने के बाद जैसे ये प्रश्न है, आपके अनुसार सिमरन अंत में पुस्तकें उठाकर काम क्यों करने लगी। देखिए शुरू में तो उसका मन पढ़ने का नहीं हो रहा था, लेकिन जब कहानी का अंत हुआ तब हमने जाना जो सिमरन है उसके बाद वो पढ़ने लग जाती है। अगर आपने कहानी अच्छे से पढ़ा है या फिर मेरे इस चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट वाली वीडियो है उसे अगर आपने देखा होगा तो आपने देखा होगा कि सिमरन लास्ट में किताब उठा करके पढ़ने लग जाती है। ऐसा क्यों, इसके बारे में पूछा जा रहा है। देखो जब ये कहानी ख़त्म हो रही थी बच्चों, तब तक सिमरन को सब कुछ समझ में आ गया था कि सब लोग परिश्रम करते हैं, सब लोग मेहनत करते हैं, ठीक है, और उसे भी मेहनत करनी चाहिए, है ना। ये सारी बातें इसके मन में आया था। तो ये आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं कि अंत में सिमरन को समझ आ गया था कि सभी जीने के लिए परिश्रम करते हैं यानी मेहनत करते हैं, इसलिए सिमरन ने भी मन लगाकर पढ़ना शुरू कर दिया। यानी सब लोग लोग जो होते हैं वो जीने के लिए मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, और सिमरन को ये बात सबकी से बातचीत करके समझ में आ गया। पहले उसने मधुमक्खी से बातचीत किया, फिर चिड़िया से बात किया, फिर पेड़ से बात किया, और उसने जाना कि सब लोग क्या करते हैं, परिश्रम करते हैं जीने के लिए, इसलिए सिमरन ने भी क्या किया, मन लगाकर पढ़ना शुरू कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस प्रश्न का उत्तर भी लिख सकते हो। तो इस तरीके से आपका ये जो पांचवा प्रश्न है बच्चों, ये इसका उत्तर भी पूरा हो जाता है, और आपकी जो हेडिंग है सोचिए और लिखिए, ये भी आपका पूरा हो गया, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद वाले जो प्रश्न है बच्चों, अगली जो हेडिंग है कहानी से, ये हम इस करेंगे इस चैप्टर के अगली वीडियो में। ठीक है, तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ, मेरे इस चैनल को friends at the rate preparation को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। इसके अलावा मेरा जो सेकंड चैनल है मेरे नाम से है मिस्टर कृष्णा शाह, इसे भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए ताकि जब भी मैं यह वीडियो अपलोड करूँ इसकी नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। ठीक है, तो thanks for watching, bye bye.